हम बात कर रहे हैं IRFC की। अगर आज के दिन की बात करें तो हमको इसमें एक परसेंट के ऊपर की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। इससे पहले भी वीडियो में हमने डिस्कस किया था और बताया गया था कि 80 का लेवल जो इसका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इससे पहले भी 80 के लेवल से हमको बड़ी गिरावट देखने के लिए मिली। 80 के लेवल से बार बार स्टॉक रिजेक्शन फेस कर रहा है और हमने देखा कि आज के दिन में भी उसी के आसपास से हमको सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिला है। लेकिन यहाँ भी ब्रेकआउट के चांसेस पूरे पूरे बन रहे हैं, क्योंकि स्टॉक ने देख सकते ब्रेकडाउन किया था 65 के लेवल से बाउंस बैक हुआ और आईआरआई पैटर्न हमको बता रहा है। तो इस ब्रेकआउट के साथ और इस पैटर्न के अकॉर्डिंग ये जो लेवल है इसका 80 का लेवल ये ब्रेकआउट हो सकता है, इसके पूरे पूरे चांसेस बन रहे। अगर इमीडिएट सपोर्ट की बात करें तो 74 का लेवल एक इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा और स्टॉक 74 के ऊपर 74 के ऊपर सस्टेन हो जाता है, उसके ऊपर ही काम करता है, तो वैसे कंडीशन में हमको 80 का लेवल इजीली ब्रेकआउट होते हुए नज़र आ सकता है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
यहाँ भी थोड़ा इंतज़ार करना है पोजीशन बनाने के लिए 80 के लेवल का ब्रेकआउट का इंतज़ार करना है, क्योंकि यहाँ स्टॉक का ये टॉप बन चुका है 80 का लेवल। हो, हो सकता है इंतज़ार के लिए 74 के लेवल से बाउंस बैक होके 80 के लेवल को ब्रेकआउट दे सकता है। 80 के लेवल ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पोजीशन बनाई जा सकती है। फिर हमको हमारे लिए अगला टारगेट बनेगा 85 का लेवल। वैसे कंडीशन में फिर हमको 90 से लेके 94 तक के टारगेट इसमें इजीली देखने के लिए मिल सकते हैं। पोजीशन बनाई हुई है तो यहाँ होल्ड करके चला जा सकता है, लेकिन न्यू एंट्री के लिए थोड़ा इंतज़ार करना है 80 के लेवल के ब्रेकआउट का।